नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सभी ठीक होंगे, अपनी अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे। दोस्तों, आज की रेसिपी में हम गांव के तरीके से चिली पनीर बनाने वाले हैं और दोस्तों, आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों, हम देर न करते हुए chilli paneer recipe बनाना शुरू करते हैं। चिली पनीर बनाने के लिए यहाँ पे हमने आधा केजी अमूल का पनीर लिया है और हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। रिफाइंड तेल गरम हो गया है तो अब हमने पनीर को डाल दिया है और उलटते पलटते हुए हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। दोस्तों, पनीर फ्राई करने से सब्जी का टेस्ट दोगुना हो जाएगा। पनीर फ्राई हो गया है तो अब हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारे पनीर को फ्राई कर लेते हैं। पनीर फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है दोस्तों, जल्दी हो जाता है। यहाँ पे हमने शिमला मिर्च को बड़े बड़े टुकड़ों में काट के तैयार कर लिया है। तो उसी तेल में हम शिमला मिर्च को भी फ्राई कर लेते हैं, जब तक कि शिमला मिर्च अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। शिमला मिर्च फ्राई हो रही है, चार टमाटर, अदरक, हरी मिर्च ले ली है। अब हम शिमला मिर्च को एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने मिक्सर जार ले लिया है। मिक्सर जार में हमने टमाटर को काट लिया था छोटे छोटे टुकड़ों में। तो सबसे पहले हम टमाटर डालेंगे, उसके बाद हम कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च डाल देंगे और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, एक बड़ी इलायची डाल देंगे। अब हम सात काजू डाल देंगे और ढक्कन बंद करके हमें बारीक पेस्ट बना लेना है। हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो इस तरीके से हमने टमाटर के पेस्ट को पीस लिया है और एक कटोरी में रख दिया है। कढ़ाई में हम रिफाइंड तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच जीरा डाल देंगे। पंद्रह सेकंड के लिए भून लेंगे। उसके बाद टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब हम सबसे पहले टमाटो सॉस डाल देंगे और उसके बाद चिली सॉस डाल देंगे। उसके बाद हम मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट के लिए ग्रेवी को पका लेंगे, जब तक कि तेल अलग ना होने लगे। तो आप देख सकते हैं तेल अलग होने लगा है। अब हम आधा कटोरी पानी डाल देंगे। हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है। मिक्स करने के बाद जब ग्रेवी में उबाल आ जाएगा, उसके बाद हम फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर को हमें धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब हम उसके बाद फ्राई की हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। शिमला मिर्च को हम मिक्स कर देंगे और तीन मिनट के लिए हमें तेज़ आंच पर पका लेना है। तो आप देख सकते हैं शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास चिली पनीर मसाला है तो आप डाल दें, लेकिन हमने यहाँ पे गरम मसाला डाला है। तो यहाँ पे चिली पनीर बनके तैयार हो गया है। दोस्तों, इस तरीके से चिली पनीर बनाएंगे तो मटर पनीर, पालक पनीर सब खाना भूल जाएंगे। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाना, आपको ज़रूर पसंद आएगी।
तो अब हम यहाँ पे एक प्लेट ले लेते हैं और प्लेट में हम सबसे पहले चिली पनीर को सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, चिली पनीर की सब्ज़ी को आप बच्चों को टिफ़िन में भी रख सकते हैं और सफ़र में भी ले जा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनी हुई है सब्ज़ी। तो यहाँ पे हमने सब्ज़ी को सर्व कर लिया है और थोड़ा सा पनीर हमने बचा लिया था और कद्दूकस कर लिया है। तो ऊपर से हम थोड़े से कद्दूकस किए हुए पनीर को डाल देते हैं। तो एक बार इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करना दोस्तों, आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको चिली पनीर की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल के Home's Cooking को लाइक, शेयर, कमेंट and सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, इससे हमें पता चल जाता है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है कि नहीं। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।